आतिशी ने बत और दिल्ली सीएम अपना कारेभार समाल लिया है कारेभार समालने से पहले सीएम आतिशी ने दिल्ली वासियों को सम्मोधित किया इस दोरान उन्होंने बीजेपी पर जम का निशाना साथा वहीं CM की कुरसी पर केजरिवाल की वापसी को लेकर भी बड़ा दावा किया आतिशी उस कुरसी पर भी नहीं बैठी जिस पर CM के रूप में अरविंद केजरिवाल बैठते थे केजरिवाल की कुरसी उन्होंने हटाई भी नहीं बलकि उसके बगल में अपने लिए दूसरी कुर्सी लगवाली और उस पर बैठ कर कामकाश शुरू किया तक भगवान श्री राम की खणाओ रखकर अयोध्या का शासन संभाला उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाओंगी भगवान श्री राम ने अपने पिताजी द्वारा दिये गए एक वचन को निभाने के लिए चौदा साल का वनवास विकार किया इसी लिए हम भगवान श्री राम को मर्यादा पुर्शुर्तम कहते हैं उनकी जिन्दगी हम सब के लिए मर्यादा और नेतिकता की एक मिसाल है बिल्कुल उसी तरह अर्विंद केजरी वारा जी ने इस देश की राजनीती में मर्यादा और नेतिकता की एक मिसाल कायम की है पिछले दो साल से भारती जन्ता पार्टी ने अर्विंद केजरी वार जी पर कीचर उच्छालने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी उन पर जूटे मुकदमे लगाए उनको गिरफतार किया उनको छे महीने तक जेल में रखा चब अर्विंद केजरी वार जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी तो उन्होंने कहा कि अर्विंद केजरी वार जी की गिरफतारी एक दुर्भावना के तहत हुई है शायद कोई भी और नेता होता तो मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठने से पहले दो मिनट भी नहीं सोचता लेकिन अर्विंद केजरी वार जी ने कहा कि मैं तब तक मुख्यमंत्री की इस कुरसी पे नहीं बैठूँगा जब तक दिल्ली के लोग उनकी इमानदारी पर भरोसा नहीं दिखाते है मुझे पूरा भरोसा है कि फरवरी में चार महीने में जो आने वाले चुनाव है दिल्ली के लोग अपने प्यार के साथ, अपने आशिरवाद के साथ, अपने भरोसे के साथ फिर से अर्विंद केजरी वाल जी को मुख्यमंत्री की कुरसी पे बठाएंगे तब तक ये कुरसी इसी कमरे में रहेगी, अर्विंद केजरी वाल जी का इंतसाद करेगी